नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Tiwari Academy में। आज हम देखेंगे कक्षा छः के इतिहास का अध्याय छः, जिसका शीर्षक है नए प्रश्न नए विचार। तो चलिए शुरू करते हैं और चलते हैं इस रोचक सफ़र की ओर। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने बात करी थी कि हम अध्याय छः में बुद्ध के बारे में जानेंगे। तो चलिए देखते हैं क्या कुछ खास है इस अध्याय में। ठीक है, तो बने रहिएगा मेरे साथ इस वीडियो में। सबसे पहले शीर्षक लिखा हुआ है नए प्रश्न नए विचार। अनघा निकली सैर पर। अनघा आज पहली बार अपने विद्यालय की ओर से सैर पर जा रही थी, यानी घूमने जा रही थी। इसके लिए उसने देर रात पुणे महाराष्ट्र से वाराणसी उत्तर प्रदेश की ट्रेन पकड़ी। स्टेशन पर अनघा को छोड़ने आई उसकी माँ ने अध्यापिका से कहा, बच्चों को बुद्ध के बारे में बताने के साथ साथ उन्हें सारनाथ दिखाने भी ले जाइएगा। अब चलिए आगे समझते हैं बुद्ध की कहानी। बौद्ध धर्म के संस्थापक सिद्धार्थ थे, जिन्हें गौतम के नाम से भी जाना जाता था, जाना जाता है। उनका जन्म लगभग 2500 वर्ष पूर्व यानी 2500 साल पहले हुआ था। यह वह समय था दोस्तों जब लोगों के जीवन में तेज़ी से परिवर्तन हो रहे थे। जैसे तेज़ी से परिवर्तन हमारे जीवन में पिछले 20 सालों में हुए हैं, मतलब आपके जीवन में नहीं, हमारे जीवन से तात्पर्य इस पीढ़ी से है जिसमें हमने जन्म लिया है। आप अपने पिताजी से पूछिए, अपनी माताजी से पूछिए, अपने घर में अपने बुज़ुर्गों से पूछिए कि ये मोबाइल, टीवी, ये इंटरनेट, ये लैपटॉप, ये सब कितने समय की देन है, कितने सालों में ये सब चीज़ें आई, तो आपको पता चलेगा कि लगभग 20 से 25 साल के पहले ये सब चीज़ों का नाम नहीं सुना गया था। बहुत सारी चीज़ें जो थी, जैसे कि मोबाइल है ना, तेज़ वाले मोबाइल जो आजकल आप देखते हैं, फटाफट सारी चीज़ें हो जाती हैं, एंड्रॉयड के लेटेस्ट वर्जन्स, लैपटॉप्स, ये सब चीज़ें इतनी नहीं थी प्रसिद्ध। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसा कि तुमने अध्याय पाँच में पढ़ा, महाजनपदों के कुछ राजा इस समय बहुत शक्तिशाली हो गए थे, है ना। देखिए किस तरह से वह जनों के शासक से जनपदों के शासक बने और फिर जनपदों के बाद वह महाजनपदों के शासक बन गए थे। ये सब हमने देखा। वज्जी के बारे में हमने पिछले अध्याय में पढ़ा है ना, अंग के बारे में जाना, ठीक है, हस्तिनापुर के बारे में देखा। तो यह सारी चीज़ें हमने पिछले अध्याय में पढ़ी है। मुझे उम्मीद है आपने वह वीडियो देखा है, अगर नहीं देखा तो आप एक बार देख लीजिए। अब आगे बढ़ते हैं। गाँवों के जीवन में भी, ग्रामीण क्षेत्रों के जीवन में भी बदलाव आ रहा था। बहुत से विचारक इन परिवर्तनों को समझने का प्रयास कर रहे थे, जीवन के सच्चे अर्थ को भी जानना चाह रहे थे।
अक्सर दोस्तों, कई बार हमारे मन में यह प्रश्न उठते हैं कि भगवान कौन है, कहाँ है, हमारे जीवन की क्या सच्चाई है, हम कौन से सत्य की खोज में निकले हैं, यह जीवन हमें क्यों मिला है, क्या हमारे अलावा भी कहीं और जीवन है। ये सारी जिज्ञासाएं ही हैं जिसने विज्ञान को जन्म दिया और आज हम इतना आगे बढ़े, इतनी तरक्की कर पाए और निरंतर प्रयास जारी है। तो यह सब जिज्ञासाएं उस समय भी उठती थी। बुद्ध क्षत्रिय थे, शाक्य नामक एक छोटे से गण से संबंधित थे। गण क्या है यह हम पिछले अध्याय में देख चुके हैं। युवावस्था में ही ज्ञान की खोज में उन्होंने घर के सुखों को छोड़ दिया था। कई वर्षों तक वो भ्रमण करते रहे तथा अन्य विचारकों से मिलकर चर्चा करते रहे। अंततः ज्ञान प्राप्ति के लिए उन्होंने स्वयं ही रास्ता ढूंढने का निश्चय किया। इसके लिए उन्होंने बोध गया यानी कि बिहार में एक पीपल के नीचे कई दिनों तक तपस्या की। अंततः उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। इसके बाद से वे बुद्ध के रूप में जाने गए। यहाँ से वे वाराणसी के निकट स्थित सारनाथ गए, जहाँ उन्होंने पहली बार उपदेश दिया। कुशीनारा में मृत्यु से पहले एक शेष जीवन उन्होंने पैदल ही एक स्थान से दूसरे स्थान की यात्रा करने और लोगों को शिक्षा देने में व्यतीत किया। बुद्ध ने शिक्षा दी कि यह जीवन कष्टों और दुखों से भरा हुआ है और ऐसा हमारी इच्छा और लालसाओं जो हमेशा पूरी नहीं हो सकती के कारण होता है। कभी-कभी हम जो चाहते हैं वह प्राप्त कर लेने के बाद भी संतुष्ट नहीं होते। यह तो होता ही है दोस्तों, एवं और अधिक अथवा अन्य वस्तुओं को पाने की हम इच्छा करने लगते हैं। बुद्ध ने लिप्सा को तृष्णा कहा है। बुद्ध ने शिक्षा दी कि आत्मसंयम अपनाकर हम ऐसी लालसा से मुक्ति पा सकते हैं। उन्होंने लोगों को दयालु होने तथा मनुष्यों के साथ-साथ जानवरों के जीवन का भी आदर करने की शिक्षा दी। वे मानते थे कि हमारे कर्मों के परिणाम चाहे वे अच्छे हों या बुरे, हमारे वर्तमान जीवन के साथ-साथ बाद के जीवन को भी प्रभावित करते हैं। बुद्ध ने अपनी शिक्षा सामान्य लोगों की प्राकृत भाषा में दी। इससे सामान्य लोग भी उनके संदेश को समझ सकें। वेदों की रचना के लिए किस भाषा का प्रयोग हुआ था? इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। बुद्ध ने कहा कि लोग किसी शिक्षा को केवल इसलिए नहीं स्वीकार करें कि यह उनका उपदेश है, बल्कि वह उसे अपने विवेक से मापे। आओ देखते हैं उन्होंने ऐसा किस प्रकार किया। किसा गौतमी की कहानी। यह बुद्ध के विषय में एक प्रसिद्ध कहानी है। एक समय की बात है, किसा गौतमी नामक एक स्त्री का पुत्र मर गया। इस बात से वह इतनी दुखी हुई कि वह अपने बच्चे को गोद में लिए नगर की सड़कों पर घूम घूम कर लोगों से प्रार्थना करने लगी कि कोई उसके पुत्र को जीवित कर दे। एक भला व्यक्ति उसे बुद्ध के पास ले गया।
बुद्ध ने कहा, मुझे एक मुट्ठी सरसों के बीज लाकर दो, मैं तुम्हारे पुत्र को जीवित कर दूंगा। किसा गोमती बहुत प्रसन्न हुई, पर जैसे ही वह बीज लाने के लिए जाने लगी तभी बुद्ध ने उसे रोका और कहा, ये बीज एक ऐसे घर से मांग कर लाओ जहाँ किसी की मृत्यु न हुई हो। किसा गोमती एक दरवाजे से दूसरे दरवाजे गई, लेकिन वहाँ जहाँ भी गई उसने पाया कि हर घर में किसी न किसी के पिता, माता, बहन, भाई, पति, पत्नी, बच्चे, चाचा, चाची, दादा या दादी की मृत्यु हुई है। बुद्ध दुखी माँ को क्या शिक्षा देने का प्रयास कर रहे थे? बुद्ध दुखी माँ को यह शिक्षा देने का प्रयास कर रहे थे कि यह जो संसार है यह मृत्यु लोक है। यहाँ पे कोई भी व्यक्ति सदा के लिए नहीं आता। एक ना एक समय, एक ना एक घड़ी, एक ना एक पल हम सबको यह संसार को छोड़कर जाना पड़ता है। कुछ पहले चले जाते हैं, कुछ बाद में जाते हैं। हर किसी का एक निश्चित समय इस संसार में है और जब इस संसार से हमें जाना ही है तो हमें इस सत्य को हमेशा के लिए स्वीकार कर लेना चाहिए। और हमें दुख होना स्वाभाविक है, लेकिन उस दुख में हमें इतनी ज़्यादा पीड़ा और इतने ज़्यादा कष्ट जो होते हैं उससे बचने के लिए और इस मोह माया को त्याग करके ईश्वर के रास्ते पर चलने के लिए प्रेरित करती है बुद्ध की ये सीख, ये शिक्षा। चलिए आगे बढ़ते हैं। बात आती है उपनिषद की। जिस समय बुद्ध उपदेश दे रहे थे उसी समय या उससे भी थोड़ा पहले दूसरे अन्य चिंतक भी कठिन प्रश्नों का उत्तर ढूंढने को प्रयास कर रहे थे। उनमें से कुछ मृत्यु के बाद के जीवन के बारे में जानना चाहते थे, जबकि अन्य यज्ञों की उपयोगिता के बारे में जानने को उत्सुक थे। इनमें से अधिकांश चिंतकों का यह मानना था कि इस विश्व में कुछ तो ऐसा है जो कि स्थायी है और जो मृत्यु के बाद भी बचा रहता है। उन्होंने इसका वर्णन आत्मा तथा ब्रह्म अथवा सार्वभौम आत्मा के रूप में किया है। वे मानते थे कि अंततः आत्मा तथा ब्रह्म एक ही है। ऐसे कई विचारों का संकलन उपनिषदों में हुआ है। उपनिषद उत्तर वैदिक ग्रंथों का हिस्सा थे, यानी जो ऋग्वेद के बाद रचे गए। उपनिषद का शाब्दिक अर्थ है गुरु के समीप बैठना। इन ग्रंथों में अध्यापकों और विद्यार्थियों के बीच बातचीत का संकलन किया गया है। प्रायः ये विचार सामान्य वार्तालाप के रूप में ही प्रस्तुत किए गए हैं। यहाँ पे जो बॉक्स आप देख रहे हैं इसमें भारतीय दर्शन की छह पद्धति बताई गई, षड दर्शन। सदियों से भारत द्वारा सत्य की बौद्धिक खोज का प्रतिनिधित्व दर्शन की छह शाखाओं ने किया। वैशेषिक, न्याय, सांख्य, योग, पूर्व मीमांसा और वेदांत या उत्तर मीमांसा के नाम से जाने जाते हैं।
दर्शन की इन छह पद्धतियों की स्थापना क्रमशः ऋषि कणाद, गौतम, कपिल, पतंजलि, जैमिनी और व्यास द्वारा की गई मानी जाती है, जो आज भी देश में बौद्धिक चर्चा को दिशा देते हैं। जर्मन मूल के ब्रिटिश भारतविद फ्रेडरिक मैक्समूलर के अनुसार दर्शन की इन छह शाखाओं का विकास कई पीढ़ियों के दौरान व्यक्तिगत विचारों के योगदान से हुआ है। यद्यपि ये एक दूसरे से भिन्न दिखते हैं, तथापि सत्य की इनकी समझ में आधारभूत तालमेल दिखाई देता है। यह मैक्स मूलर के विचार हैं। एक और है बुद्धिमान भिखारी। समझते हैं। यह वार्तालाप छांदोग्य उपनिषद नामक प्रसिद्ध उपनिषद की एक कहानी पर आधारित है। शौनक व अभिप्रातरिण नाम दो ऋषि सार्वभौम आत्मा की उपासना करते थे। एक बार जो ही वे भोजन करने के लिए बैठे, एक भिखारी आया और भोजन मांगने लगा। शौनक ने कहा, हम तुम्हें कुछ नहीं दे सकते। भिखारी ने पूछा, विद्वज्जन, आप किसकी उपासना करते हैं? अभिप्रतारिण ने उत्तर दिया, सार्वभौम आत्मा की। ओह, इसका मतलब आप यह जानते हैं कि सार्वभौम आत्मा संपूर्ण विश्व में विद्यमान है। ऋषियों ने कहा, हाँ, हम यही जानते हैं। भिखारी ने फिर पूछा, अगर यह सार्वभौम आत्मा संपूर्ण विश्व में विद्यमान है तो यह मेरे अंदर भी विद्यमान है। मैं कौन हूँ? मैं इस विश्व का एक भाग ही तो हूँ। तुम सत्य बोलते हो युवा ब्राह्मण, इसलिए हे ऋषियों, मुझे भोजन न देकर आप उस सार्वभौम आत्मा को भोजन देने से मना कर रहे हैं। भिखारी की बात की सच्चाई जानकर ऋषियों ने उसे भोजन दे दिया। भिखारी ने भोजन पाने के लिए ऋषियों को किस तरह से मनाया? उन्होंने उन्हें एहसास दिलाया भिखारी ने कि जिस ईश्वर की, जिस सार्वभौम आत्मा की वह उपासना करते हैं, वह तो समस्त संसार समूचे विश्व में व्याप्त है, कण कण में विराजमान है। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है आपको यह समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं। इन चर्चाओं में भाग लेने वाले अधिकांशतः पुरुष ब्राह्मण तथा राजा होते थे। कभी-कभी गार्गी जैसी स्त्री विचारकों का भी उल्लेख मिलता है। विद्वत्ता के लिए प्रसिद्धि गार्गी राज दरबारों में होने वाले वाद विवाद में भाग लिया करती थी। निर्धन व्यक्ति इस तरह के वाद विवाद में बहुत कम ही हिस्सा लेते थे। इस तरह का एक प्रसिद्ध अपवाद सत्यकाम जाबाल का है। सत्यकाम जाबाल का नाम उसकी दासी माँ के नाम पर पड़ा। सत्यकाम के मन में सत्य जानने की तीव्र जिज्ञासा उत्पन्न हुई। गौतम नामक एक ब्राह्मण ने उन्हें अपने विद्यार्थी के रूप में स्वीकार किया तथा वह अपने समय के सर्वाधिक प्रसिद्ध विचारकों में से एक बन गए। उपनिषदों के कई विचारों का विकास बाद में प्रसिद्ध विचारक शंकराचार्य के द्वारा किया गया, जिनके बारे में हम कक्षा सात में जानेंगे। अब इस बॉक्स को ध्यान से देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है व्याकरणविद पाणिनि। इस युग में कुछ अन्य विद्वान भी खोज कर रहे थे। उन्हीं प्रसिद्ध विद्वानों में एक पाणिनि, महर्षि पाणिनि ने संस्कृत भाषा के व्याकरण की रचना की। उन्होंने स्वरों तथा व्यंजनों को एक विशेष क्रम में रखकर उनके आधार पर सूत्रों की रचना की। ये सूत्र बीजगणित के सूत्रों से काफ़ी मिलते जुलते हैं। इसका प्रयोग कर उन्होंने संस्कृत भाषा के प्रयोगों के नियम लघु सूत्रों लगभग तीन हज़ार के रूप में लिखे।
दोस्तों, मैंने एक कहानी पढ़ी थी जो आपके साथ साझा करना चाहता हूँ। छोटी सी कहानी है, मैं आपको बता दूँ कि एक विद्यार्थी था, एक बच्चा था छोटा सा, जो पढ़ाई लिखाई में जिसका बिल्कुल भी मन नहीं लगता था। उस व्यक्ति, उस बच्चे को बहुत बोलते थे कि तुम पढ़ते नहीं हो, ये नहीं। तो एक दिन उसके माता पिता उससे दुखी हो गए, उसे बहुत कुछ कहा, भला बुरा कहा और वह घर छोड़कर जाने लगा। अचानक से उसने देखा कि गांव की महिलाएं जिस कुएं से रस्सी खींचकर पानी भर रही थी तो वह पत्थर पर निशान था। उसने पूछा कि ये निशान कैसे पड़ा, तो उसे बताया गया कि कुएं से जब लगातार रस्सी खींचते हैं तो पत्थर पर निशान पड़ जाता है। तो उसके बाद समझ में आई कि जब प्रतिदिन रस्सी खींचने से इन पत्थर पे भी निशान पड़ सकता है तो मेरे हाथ में, जिनमें पंडित कहते हैं कि विद्या की रेखा नहीं है, मेरी पढ़ाई लिखाई करने से क्या मेरे हाथ में वह रेखा नहीं आ सकती। उस दिन से उसने मेहनत करना शुरू की, खूब मेहनत की, खूब लगन से पढ़ाई की और आगे चलकर वह बहुत बड़े विद्वान बने और उन्होंने संस्कृत व्याकरण की रचना की। यह कहानी महर्षि पाणिनि का जिक्र हुआ तो मुझे याद आई, तो मैंने आपको बता दी। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं जैन धर्म की। जैन धर्म इसी युग में अर्थात लगभग 2500 वर्ष पूर्व जैन धर्म के 24वें अथवा अंतिम तीर्थकर वर्धमान महावीर ने भी अपने विचारों का प्रसार किया। वह वज्जी संघ के लिच्छवी कुल के एक क्षत्रिय राजकुमार थे। इस संघ के विषय में हमने अध्याय 5 में पढ़ा है। 30 वर्ष की आयु में उन्होंने घर छोड़ दिया और जंगल में रहने लगे। 12 वर्ष तक उन्होंने कठिन व एकाकी जीवन व्यतीत किया। इसके बाद उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। उनकी शिक्षा बड़ी सरल थी। सत्य जानने की इच्छा रखने वाले प्रत्येक स्त्री व पुरुष को अपना घर छोड़ देना चाहिए। उन्होंने उन्हें अहिंसा के नियमों का कड़ाई से पालन करना चाहिए, अर्थात किसी भी जीव को ना तो कष्ट देना चाहिए और ना ही उसकी हत्या करनी चाहिए। महावीर का कहना था, सभी जीव जीना चाहते हैं, सभी के लिए जीवन प्रिय है। महावीर ने अपनी शिक्षा प्राकृत में दी। यही कारण है कि साधारण जन भी उनके तथ्य उनके तथा उनके अनुयायियों की शिक्षाओं को समझ सकें। देश के अलग अलग हिस्सों में प्राकृत के अलग अलग रूप प्रचलित थे। प्रचलन क्षेत्र के आधार पर ही उनके अलग अलग नाम थे, जैसे मगध में बोली जाने वाली प्राकृत मगधी कहलाती थी। आगे बढ़ते हैं, जैसे जैन नाम से जाने गए महावीर के अनुयायियों को भोजन के लिए भिक्षा मांगकर सादा जीवन बिताना होता था। उन्हें पूरी तरह से ईमानदार होना पड़ता था। चोरी न करने की उनकी सख्त हिदायत थी। उन्हें ब्रह्मचर्य का पालन करना होता था। पुरुषों को वस्त्रों सहित सब कुछ त्याग देना पड़ता था।
अधिकांश व्यक्तियों के लिए ऐसे कपड़े नियमों का पालन करना बहुत कठिन था। फिर भी हजारों व्यक्तियों ने इस नई जीवन शैली को जानने और सीखने के लिए अपने घरों को छोड़ दिया। कई अपने घरों पर ही रहे और भिक्खु भिक्खुणी बने। लोगों को भोजन प्रदान कर उनकी सहायता करते रहे। मुख्यतः व्यापारियों ने जैन धर्म का दोस्तों समर्थन किया। किसानों के लिए ये नियमों का पालन अत्यंत कठिन था, क्योंकि फसल की रक्षा के लिए उन्हें कीड़े मकोड़ों को मारना पड़ता था। बाद की सदियों में जैन धर्म उत्तर भारत में कई हिस्सों के साथ साथ गुजरात, तमिलनाडु और कर्नाटक में भी फैल गया। महावीर तथा उनके अनुयायियों की शिक्षाएं कई शताब्दियों तक मौखिक रूप में ही रही। वर्तमान रूप में उपलब्ध जैन धर्म की शिक्षाएं लगभग 1500 वर्ष पूर्व गुजरात में वल्लभी नामक स्थान पर लिखी गई थी। मानचित्र सात पृष्ठ 105 पर जब हम देखेंगे तब हमें यहाँ दिखाई देगा जैन शब्द जिन शब्द से निकलता है, जिसका अर्थ है विजेता। महावीर के लिए जिन शब्द का प्रयोग क्यों हुआ? क्योंकि उन्होंने अपनी इंद्रियों को जीत लिया था। बात करते हैं संघ की। महावीर तथा बुद्ध दोनों का ही मानना था कि घर का त्याग करने पर ही सच्चे ज्ञान की प्राप्ति हो सकती है। ऐसे लोगों के लिए उन्होंने संघ नामक संगठन बनाया, जहां घर का त्याग करने वाले लोग एक साथ रह सकें। अब संघ में होता क्या था? संघ में रहने वाले बौद्ध भिक्षुओं के लिए बनाए गए नियम विनय पिटक नामक ग्रंथ से मिलते थे। विनय पिटक से हमें पता चलता है कि संघ में पुरुषों और स्त्रियों के रहने की अलग-अलग व्यवस्था थी। सभी व्यक्ति संघ में प्रवेश ले सकते थे। हालांकि संघ में प्रवेश करने के लिए बच्चों को अपने माता-पिता से, दासों को अपने स्वामी से, राजा के यहाँ काम करने वाले लोगों को राजा से तथा कर्जदारों को अपने देनदारों से अनुमति लेनी होती थी। एक स्त्री को इसके लिए अपने पति से अनुमति लेनी होती थी। संघ में प्रवेश लेने वाले स्त्री पुरुष बहुत सादा जीवन जीते थे। वे अपना अधिकांश समय ध्यान करने में बिताते थे और दिन के एक निश्चित समय में वे शहरों तथा गांवों में जाकर भिक्षा मांगते थे। यही कारण है कि उन्हें भिक्खु तथा भिक्खुणी, साधु भिखारी के लिए प्राकृत शब्द कहा गया है। वे आम लोगों को शिक्षा देते थे और साथ ही एक दूसरे की सहायता भी करते थे। किसी तरह की आपसी लड़ाई का निपटारा करने के लिए वे प्रायः बैठकें भी किया करते थे, मीटिंग्स करते थे। संघ में प्रवेश लेने वालों में ब्राह्मण, क्षत्रिय, व्यापारी, मजदूर, नाई, गणिकाएँ तथा दास भी शामिल थे। इनमें से कई लोगों ने बुद्ध की शिखाओं, शिक्षाओं के विषय में लिखा तथा कुछ लोगों ने संघ में अपने जीवन के विषय में सुंदर कविताओं की रचना की। पिछले अध्याय में वर्णित संघ और इस अध्याय में वर्णित संघ के बीच में दो भिन्नताएं हैं। क्या आपको इनमें कोई समानताएं दिखती हैं? अब देखिए, पहाड़ी को काटकर बनाई गई एक गुफा। यह कार्ले यानी वर्तमान महाराष्ट्र में स्थित एक गुफा है। भिक्खु भिक्खुणी यानी साधु भिखारी इन शरण स्थलों में रहकर ध्यान किया करते थे।
बिहार जैन तथा बौद्ध भिक्षु पूरे साल एक स्थान से दूसरे स्थान घूमते हुए उपदेश दिया करते थे। केवल वर्षा ऋतु में जब यात्रा करना कठिन हो जाता था तो वे एक स्थान पर ही निवास करते थे। ऐसे समय वे अपने अनुयायियों द्वारा उद्यानों में बनवाए गए अस्थायी निवासों में अथवा पहाड़ी क्षेत्रों की प्राकृतिक गुफाओं में रहते थे। जैसे जैसे समय बीतता गया, भिक्षु भिक्षुणियों ने स्वयं तथा उनके समर्थकों ने अधिक स्थायी शरण स्थलों की आवश्यकता का अनुभव किया। तब कई शरण स्थल बनाए गए जिन्हें बिहार कहा गया। क्या कहा गया? बिहार कहा, विहार कहा गया। आरंभिक विहार लकड़ी के बनाए गए तथा बाद में इनके निर्माण में ईंटों का प्रयोग होने लगा। पश्चिमी भारत में विशेषकर कुछ विहार पहाड़ियों को खोद करके बनाए गए थे। एक बौद्ध ग्रंथ से ज्ञात होता है। क्या ज्ञात होता है? जिस तरह महासागरों में मिलने पर नदियों की अलग अलग पहचान समाप्त हो जाती है, ठीक उसी तरह बुद्ध के अनुयायी जब भिक्षुओं की श्रेणी में प्रवेश करते हैं तो वे अपना वर्ण, श्रेणी और परिवार सब त्याग देते हैं। प्रायः किसी धनी व्यापारी, राजा अथवा भूस्वामी द्वारा दान में दी गई भूमि पर विहार का निर्माण होता था। स्थानीय व्यक्ति भिक्खु भिक्खुणियों के लिए भोजन, वस्त्र तथा दवाइयाँ लेकर आते थे, जिसके बदले में ये भिक्खु भिक्खुणी लोगों को शिक्षा देते थे। आगे आने वाली शताब्दियों में बौद्ध धर्म उपमहाद्वीप के विभिन्न हिस्सों के साथ साथ बाहरी क्षेत्रों में भी फैल गया। अध्याय नौ में हम इसके बारे में दोस्तों और विस्तार से जानेंगे। आश्रम व्यवस्था। जैन तथा बौद्ध धर्म जिस समय लोकप्रिय हो रहे थे, लगभग उसी समय ब्राह्मणों ने आश्रम व्यवस्था का भी विकास किया। ये आश्रम व्यवस्था क्या है, आइए इसके बारे में विस्तार से जानते हैं। यह आश्रम शब्द का तात्पर्य लोगों द्वारा रहने तथा ध्यान करने के लिए प्रयोग में आने वाले स्थान से नहीं है, बल्कि इसका तात्पर्य तो जीवन के एक चरण से है। आप जानते हैं कि एक समय तक हमारा बाल्यपन रहता है, बचपन रहता है, इसके बाद हम किशोरावस्था, युवावस्था में आते हैं, है ना। हम इसे आजकल टीनेजर के नाम से भी जानते हैं। यह शब्द आजकल चलन में है, अंग्रेजी भाषा का शब्द है। इसका अर्थ होता है टीन एज, यानी वह एज जिसमें टीन शब्द आता है, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen और नाइनटीन, ठीक है। तो अलग-अलग समय में हम अलग-अलग उम्र के पड़ावों, चरणों से गुजरते हैं। तो यहाँ पे आश्रम शब्द का तात्पर्य इन्हीं चरणों से है। ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ तथा संन्यास नामक चार आश्रमों की व्यवस्था की गई है। ब्रह्मचर्य के अंतर्गत ब्राह्मण, क्षत्रिय तथा वैश्य से यह अपेक्षा की जाती थी कि इस चरण के दौरान वे सादा जीवन बिताकर वेदों का अध्ययन करेंगे। गृहस्थ आश्रम के अंतर्गत उन्हें विवाह कर एक गृहस्थ के रूप में रहना होता था। वानप्रस्थ के अंतर्गत उन्हें जंगल में रहकर साधना करनी थी। अंततः उन्हें सब कुछ त्याग कर संन्यासी बन जाना था। आश्रम व्यवस्था ने लोगों को अपने जीवन का कुछ हिस्सा ध्यान में लगाने पर बल दिया। प्रायः स्त्रियों को वेद पढ़ने की अनुमति नहीं थी और उन्हें अपने पतियों द्वारा पालन किए जाने वाले आश्रमों का ही अनुसरण करना होता था।
दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि यह जो अध्याय है यह आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए जानते हैं इस अन्यत्र को। एटलस में ईरान ढूंढने के लिए कहा जा रहा है। जरथुस्त्र एक ईरानी पैगंबर थे। उनकी शिक्षाओं का संकलन जिंद अवेस्ता नामक ग्रंथ में मिलता है। ज़ेंद अवेस्ता की भाषा तथा इसमें वर्णित रीति रिवाज वेदों की भाषा और रीति रिवाजों से काफ़ी मिलते जुलते हैं। जरथुस्त्र की मूल शिक्षा का सूत्र है सद्विचार, सद्वचन तथा सत्कार्य। हे ईश्वर, बल, सत्य प्रधानता एवं सद्विचार प्रदान कीजिए जिनके जरिए हम शांति बना सकें। एक हज़ार से अधिक वर्षों तक जरथुस्त्रवाद जरथुस्त्रवाद ईरान का एक प्रमुख धर्म रहा। बाद में कुछ जरथुस्त्रवादी ईरानी ईरान से आकर गुजरात और महाराष्ट्र के तटीय नगरों में बस गए। वे लोग ही आज के पारसियों के पूर्वज हैं। मुझे उम्मीद है दोस्तों कि यह अध्याय आपको बड़ी आसानी से समझ में आया होगा और आप इसे अपने मित्रों के साथ इस लिंक को ज़रूर साझा करेंगे, शेयर करेंगे। और भी बाकी के जो वीडियोस डल गए हैं पिछले अध्यायों के, मुझे उम्मीद है कि वह भी आप देख रहे होंगे समय समय पर। यह आपकी पढ़ाई का, आपके अध्ययन का समय है और यह वीडियो निसंदेह आपके अध्ययन में आपकी सहायता करेंगे। आप अपने संदेह, अपने डाउट, अपने कमेंट के माध्यम से हमें हम तक पहुंचा सकते हैं। हम ज़रूर उन कमेंट्स के माध्यम से आपके डाउट को दूर करने का पूरा प्रयास करेंगे। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।